सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल जीवन ज्योति को और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहे। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करूँगा दोस्तों धात रोगों के बारे में। धात रोग दोस्तों ऐसी एक बीमारी है जो शरीर को निचोड़ कर कर रख देती है। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को देखिए और इस बीमारी के इलाज के बारे में जानिए। दोस्तों ये बीमारी मुझे पूरे नौ साल तक रही। सबसे पहले मुझे स्वप्न दोष हुआ करता था। जब मुझे जब मैं पंद्रह से सोलह साल का था तब मुझे उतना नॉलेज नहीं था कि एक ये बीमारी का रूप धारण कर लेगी। तब दोस्तों स्वप्न दोष मुझे कम से कम चार से पाँच साल तक कंटिन्यू रहा। उसके बाद मुझे पेशाब, एक दिन पेशाब के रास्ते चिपचिपा पानी गया, जिससे मुझे बहुत सारी कमज़ोरी हुई। मुझे लगा कि कुछ मेरे को प्रॉब्लम हुई। उस दिन से दोस्तों फिर मुझे नौ साल तक मेरी ज़िंदगी नर्क बन गई। नौ साल तक दोस्तों ये बीमारी रही और इस नौ साल में मैंने कई सारे उपाय, कई सारे इलाज, कई सारे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट किए दोस्तों, लेकिन कहीं कुछ आराम नहीं पड़ा। दोस्तों फिर मैंने शीशम का यूज़ किया, शीशम प्लस सिंघाड़े का यूज़ किया। शीशम ने मेरी दोस्तों मेरी ज़िंदगी बदली। शीशम और सिंघाड़े ने। शीशम के पत्ते में सुबह चार से आठ पत्ते लेता था और शाम को चार से आठ पत्ते लेता था। अधिकतम आठ पत्ते ही लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना दोस्तों। दोस्तों मैं आठ पत्ते तोड़ के ले आता था और उनको अच्छे पानी से धो लेता था, साफ़ पानी से, और उसको ओखली जो ईमान दस्ता बोलते हैं या मिक्सी, आप अपने घर पे मिक्सी हो तो मिक्सी में कूट पीस लीजिएगा। उसमें मैं आठ पत्ते डाल के थोड़ी सी मिश्री, मिश्री जो डले वाली आती है दोस्तों वो उपयोगी होती है, बाकी जो कतरन वाली होती है वो उपयोगी नहीं होती है। इसलिए आपको हमेशा अगर यूज़ करना है तो डले वाली मिश्री यूज़ कीजिएगा। तो मैं इन दोनों को मिक्स करके और फिर इनको कूट पीस के फिर एक छन्नी से छान लेता था गिलास में, एक गिलास भर जाता था, उसे पीता था। दोस्तों इतनी ताकत रहती थी, इतनी मजबूती आई कि हद से ज़्यादा। और दूसरा है दोस्तों कि इस बीमारी में आपकी भूख लगना बिल्कुल बंद हो जाती है। तो दोस्तों जो आप शीशम यूज़ करेंगे ना दोस्तों, आपको कड़क भूख लगेगी, भोजन बिल्कुल अच्छे से पचेगा और जो आप मजबूत चीज़ बिल्कुल नहीं खा पा रहे थे वो भी आप खा पाएंगे। लेकिन दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना है, इस उपाय को, इस नुस्खे को करते टाइम कि आपको गलत चीज़ों से दूर रहना है। आपको मांस मीट बिल्कुल भी नहीं खाना है, तली गली, बाज़ार में मिलने वाली चीज़, खट्टी चीज़, ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी दोस्तों, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी नहीं दोस्तों। दोस्तों इस बीमारी में आपको डॉक्टर के पास बिल्कुल भी नहीं जाना है। डॉक्टर आपको भ्रमित करेंगे, आपसे खूब सारा पैसा लूट लेंगे और आपको मनोरोग, मनोरोगी साबित कर देंगे, आपको मानसिक रूप से पागल समझेंगे और आपके सारे पैसे हड़प लेंगे। तो इसलिए दोस्तों इस बीमारी का आप उपाय करें तो आयुर्वेदिक ही करें, डॉक्टर के पास कभी ना जाए। यहाँ तक एलोपैथी के पास तो जाना ही नहीं। आप कम से कम होम्योपैथी ज़रूर कर सकते हो, लेकिन एलोपैथी बिल्कुल भी मत करना दोस्तों, नहीं तो आप बर्बाद हो जाओगे। अगला है दोस्तों कि जब आप ये नुस्खा कर रहे हो तो दोस्तों एक धैर्य रखना है आपको, एक लंबे समय तक करना है। ये नहीं कि दो से तीन दिन किया, पाँच दिन किया और मैं तो बंद करके दूसरा कर यूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों इस प्रकार की आपको हरकत नहीं करनी है। आपको कंटिन्यू दो से ढाई महीने, तीन महीने आप लोगे तभी आपको इस बीमारी से निजात मिलेगी, अन्यथा आपको सौ साल भी आप इसके नुस्खे को करते रहो तो आप ठीक नहीं होंगे, क्योंकि दो चार दिन में कोई आयुर्वेद असर नहीं करता है, उसका लॉन्ग टर्म होता है। इसलिए दोस्तों लंबे समय तक ही यूज़ करिएगा, अगर ना यूज़ कर सके तो फिर आप मत करिएगा। वहीं दोस्तों आपको एक बात और बता देता हूँ कि ये जो चिपचिपा पानी वाली प्रॉब्लम है ये थोड़ी लेट टाइम में जाती है। अगर स्वप्न दोष किसी को है तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा, वहीं अगर और कोई समस्या है तो वो भी जल्दी ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर चिपचिपा पानी किसी भाई को जा रहा है तो वो थोड़ा टाइम लेगा ठीक होने में। तो इसलिए दोस्तों घबराना बिल्कुल भी नहीं है और इसी के साथ परहेज परहेज पूरा करना दोस्तों, न मीट खाना है, न मसाला खाना है, न चिकन खाना है, न खट्टा खाना है, कुछ नहीं दोस्तों। सादा जीवन सादा जीवन आपको इस्तेमाल करना है। मोबाइल में आपको बिल्कुल ज़्यादा नहीं डूबना है, आपके अपने दिमाग को व्यस्त रखना है और इन फालतू चीज़ों से दूर रखना है। डिप्रेशन को कम करना पड़ेगा दोस्तों। डिप्रेशन दूर दूर करने के लिए आपको योगा करना पड़ेगा। सुबह उठकर आप रनिंग पे जा सकते हो, साइकिलिंग कर सकते हो। इन सारी चीज़ों को आप अपने जीवन में शामिल करिए दोस्तों, तभी इस बीमारी से आपको निजात मिलेगी। दोस्तों आपके खाने में आपको पौष्टिक भोजन लेना है, जैसे दालें हुई जो पच सके दोस्तों, क्योंकि इस समय आपकी जो पाचन शक्ति है वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी होती है। तो आपको दालें लेनी है, फ्रूट्स लेने हैं और अनाज लेने हैं। वही ऐसी चीज़ लेनी है जो आपके शरीर को अच्छे से पचाने में मददगार हो और जिसमें फाइबर की उचित मात्रा हो, क्योंकि फाइबर दोस्तों आपके शरीर को अच्छे से भोजन को पचाने में मदद करता है। तो इसलिए दोस्तों इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के इस नुस्खे को करना है, आपको रिजल्ट एक हज़ार एक परसेंट मिलेगा दोस्तों। और भी अगर आपको कोई समस्या हो, आपके दिमाग में कोई बात हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपकी हर समस्या सॉल्यूशन का जवाब प्रेषित करूँगा। ठीक है दोस्तों, इसके साथ ही दोस्तों आपको डिप्रेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप डिप्रेशन में रहोगे तो कभी ठीक नहीं हो पाओगे दोस्तों। आपको निश्चिंत होकर इस उपाय को करना है। और दोस्तों एक बात और बता देता हूँ, कई सारे दोस्त क्या है अलग अलग नुस्खे करते हैं और सबकी अलग अलग तासीरी होती है, तो इसलिए अलग अलग नुस्खा अलग अलग लोगों पर डिपेंड करता है। ज़रूरी नहीं कि मैं इससे ठीक हुआ हूँ तो सौ में से सौ सभी इसमें से इस नुस्खे से ठीक हो जाएंगे, ये कतई सत्य नहीं है दोस्तों। कुछ इसमें से ठीक हो सकते हैं, कुछ नहीं होंगे दोस्तों। ये सबके शरीर पर अलग अलग प्रभाव डालता है, हर कोई नुस्खा अलग अलग सूट करता है। तो इसलिए दोस्तों आप जब यूज़ कर रहे हो तो ये निराशा मत रखिएगा कि यार मैं तो ठीक नहीं हुआ तो बाकी ठीक नहीं हुए, या बाकी या और कोई ठीक नहीं हुआ तो मैं ठीक नहीं हुआ। दोस्तों सबकी जो तासीर अलग अलग होती है, उसके हिसाब से फिर दवाई असर करती है। किसी की गर्म तासीर होती है, किसी की ठंडी होती है, किसी की अलग होती है। इस प्रकार दोस्तों ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो पे अगर नए हो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए आप सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर बेल के ऊपर नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ।